Hello students, I am Gajendra Sharma welcoming you to Adda247 School. In this video we are going to discuss streamline flow and Bernoulli's principle. इसके अंदर हम लोग जो देखने वाले हैं वो देखने वाले हैं streamline flow क्या होता है और Bernoulli's principle क्या होता है। दोनों चीजों को हम लोग अच्छे से समझने वाले हैं। और ये हमारा क्या चल रहा है बेटा, चैप्टर नंबर 10 चल रहा है। चैप्टर नंबर 10 की हम लोग बात करें तो उसका नेम है Mechanical Property of Fluids। कि सर मैकेनिकल प्रॉपर्टी को हम लोग देख रहे हैं फ्लूइड्स का, जैसे हम लोग ने सॉलिड्स के दे-, देखा था। पिछले अगर प्रीवियस लेक्चर की बात करूं, जो हमारा वीडियो हुआ था उसके अंदर हम लोगों ने देखा था इंट्रोडक्शन और प्रेशर क्या होता है। प्रेशर को हमने देखा कि पास्कल्स लॉ क्या होता है, उसके अलावा उसके एप्लीकेशंस को देखा जहां हम लोग हाइड्रोलिक मशीन्स में उसके एप्लीकेशन को देखते हैं। हाइड्रोलिक मशीन्स में मैंने आप लोगों को दो मशीन्स के बारे में बताया था, एक हमारी थी लिफ्ट जो हाइड्रोलिक लिफ्ट थी, और उसके अलावा एक था हाइड्रोलिक ब्रेक जो हम लोग बाइकों के अंदर यूज करते हैं, जिससे क्या होता है वो स्ट्रीम के पास काम करने लग जाता है। अब बात आती है कि सर हम लोग जो इसके अंदर देखने वाले हैं वो देखने वाले हैं streamline flow और Bernoulli's Principle. तो सबसे पहले देखिए, अगर मैं streamline flow की बात करता हूं तो ये क्या होता है। आप लोगों ने सबने देखा होगा कि जब हम लोग स्कूल के अंदर जाते थे तो क्या होता था बेटा कि हम लोग एक लाइन बना के सीधे चलते थे, यानी कि एक स्ट्रेट लाइन में चलते थे। अगर जो हमारा मॉनिटर है आगे जो था, अगर वो जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसी डायरेक्शन में हम लोग उसके पीछे की तरफ जाते थे। क्लियर बात है। हम लोग क्या करते थे, उसका जो पथ है उसको हम लोग फॉलो करते थे, यानी कि जो उस पाथ पे चल रहा है, जिस पाथ पे भी वो जा रहा है उसको हम लोग फॉलो करते थे। अगर वो सीधा जा रहा है तो सीधा जाते थे, अगर वो घूम रहा है तो हम लोग भी घूम जाते थे, यानी कि उसके डायरेक्शन को हम लोग चेंज नहीं करते थे। तो क्या हुआ कि सर अगर इसको हम लोग देखें तो क्या हो जाएगा, the study of the fluid in motion is known as fluid dynamics. यानी कि सर जब भी हम लोग मोशन की बात करेंगे अगर फ्लूइड की, तो वो हमारा क्या होता है, फ्लूइड डायनेमिक्स होता है। और जब हम लोग उसको रेस्ट पे बात कर रहे हैं तो रेस्ट के ऊपर है, तब हम लोग उसको क्या बोल देते हैं, फ्लूइड स्टैटिक्स हम लोग उसको बोल देते हैं। क्लियर बात है, स्टैटिक हम लोग उसको बोल देंगे। तो the path taken by a fluid particle under a steady flow is a streamline flow. यानी कि सर अगर एक मेरा पार्टिकल है वो इस तरफ जा रहा है बेटा, तो ये भी उसके पीछे, दूसरा भी, तीसरा भी, चौथा भी, पांचवा भी, यानी कि सर ये सारे के सारे उसके जो पाथ है उसको फॉलो करेंगे। इनकी वेलोसिटी सबकी सेम रहेगी, वेलोसिटी क्या रहेगी, सबकी सेम रहेगी। और उसके अलावा ये क्या है, इसके अलावा अगर ये एक दूसरे के पैरेलल जा रहे हैं तो उनके बीच का गैप है वो भी सेम रहेगा, अगर ये पैरेलल में जा रहे हैं तो। तो देखिए अब यहां से देखिए, it is defined as the curve whose tangent at any point is in the direction of the fluid velocity at that point. यानी कि सर अगर हम लोग किसी भी पॉइंट की बात करें, अगर वो फ्लो चल रहा है उसके अंदर कोई भी ऐसा पॉइंट ले ले और उसके एक टेंजेंट को हम लोग ड्रॉ कर दें, तो वो टेंजेंट हमें क्या बताएगी, उसकी वेलोसिटी को बताएगी और उसकी डायरेक्शन को बताएगी कि किस तरफ वो गति कर रहा है, किस तरफ वो जा रहा है। No two streamline can cross. याद रखिएगा कभी भी हमारी दो स्ट्रीम लाइंस हैं वो कभी भी क्रॉस नहीं करेंगे। जैसे अगर हम लोग सीधा सीधा अगर हम लोग फील्ड लाइंस की बात करते हैं तो वो भी अगर हमें क्या करती है, क्रॉस नहीं करती। अगर वो एक दूसरे को क्रॉस करती है, फील्ड लाइंस की बात कर रहा हूं, तो वो अगर एक दूसरे को क्रॉस करती है तो वो हमें दो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन बताएंगे और वो कभी पॉसिबल नहीं है। वही चीज स्ट्रीम लाइन के बीच में है कि सर स्ट्रीम लाइंस कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगी। अगर ये एक दूसरे को क्रॉस करेंगी तो हमें दो वेलोसिटी मिलेंगी जो पॉसिबल नहीं, वो पॉसिबल नहीं है। For if they do and Oncoming fluid particle can go either one way or the other and the flow would not be steady. अगर वो एक दूसरे को क्रॉस करती हैं तो वो हमारा स्टडी फ्लो नहीं होता है। डायग्राम को देखिए आप लोग इजीली समझ में आ जाएगा। अगर बेटा याद रखिएगा, अगर हमारा क्रॉस सेक्शन एरिया चाहे कितना ही क्यों ना हो, जितना यहां से एंटर किया है उतना ही यहाँ पे होगा और उतना ही यहाँ एंड में होगा। अगर ये हमारा क्या है फ्लो है, इसकी अगर मैं कहीं भी कोई भी पॉइंट लेता हूं और उसके ऊपर अगर बेटा मैं कहीं पे भी एक टेंजेंट ड्रॉ करता हूं तो टेंजेंट क्या दिखाएगी हमें, हमें दिखाएगी डायरेक्शन। क्या दिखाएगी? डायरेक्शन दिखाएगी और वेलोसिटी बताएगी कि जो हमारी डायरेक्शन ऑफ द वेलोसिटी, वो क्या करेगी, डायरेक्शन हमें बताएगी वेलोसिटी की। ठीक है भाई, क्लियर है। ये हमारा क्या होता है, streamline flow होता है। नेक्स्ट हम लोग बात कर लें Bernoulli's Principle की, और Bernoulli's Principle बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, इसको आपको अच्छे से आना चाहिए। तो ये क्या बताता है हमें, देखिए कि देखिए fluid flow is a complex phenomena but we can obtained some useful property for steady or streamline flow using the conservation of energy. Conservation energy के थ्रू हम लोग इजीली कर सकते हैं, क्योंकि अगर मान लीजिए हम लोग फ्लो की बात करेंगे, फ्लूइड फ्लो के दौरान ये हमारा थोड़ा कॉम्प्लेक्स पड़ जाता है, लेकिन अगर हम लोग बात करें हमारा जो एनर्जी कंजर्वेशन होता है उसके थ्रू इजीली हम लोग किसी भी चीज के अंदर फ्लो का इजीली हम लोग मान निकाल सकते हैं कि क्या वो कांस्टेंट होगा या नहीं होगा। जो भी चीजें हैं वो सारी चीजें हम लोग इजीली निकाल पाएंगे। जैसे ये डायग्राम आप लोगों को दिख रहा है, ये डायग्राम आप लोगों को क्या दिख रहा है बेटा, ये जो डायग्राम आप लोगों को दिख रहा है, आप लोगों ने घरों के अंदर पाइप वगैरह तो देखा ही होगा, उसी टाइप का ये। इसके अंदर हम लोगों ने क्या किया है, फर्स्ट पार्ट को थोड़ा ऊपर एक हाइट पे हमने क्या कर दिया बेटा, ऊपर फिक्स कर दिया है, मतलब थोड़ा हाइट पे उसको रख दिया है। और उसके बाद में क्या किया है, उसका ऊपर वाला जो हिस्सा है, उसका जो माउथ है उसको क्या किया है बेटा, हम लोगों ने थोड़ा बढ़ा लिया है। नीचे वाले की अगर मैं बात करूं, यानी कि सर सी पॉइंट है, एक डी पॉइंट है, एक सी पॉइंट है और एक डी पॉइंट है और ई पॉइंट है। यहां पे देखिए सी बी ए। एक चीज को याद रखिएगा कि सर अगर यहां देखूंगा तो इसका जो माउथ है वो क्या है, थोड़ा स्मॉल है, और स्मॉल होने की वजह से अगर यहां से अगर मैं कोई भी चीज डालूंगा तो वो क्या करेगी, यहां पे आगे स्पीड ली जाएगी। यानी कि अगर किसी की काइनेटिक एनर्जी यहां पे जो है उसके कंपैरिजन में यहां पे काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी। और जब हम लोग पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हैं तो इसकी हाइट ज्यादा है, यानी कि एमजीएच जो हम लोग लिखते हैं, क्या लिखते हैं बेटा, एमजीएच जो हम लोग लिखते हैं, उसकी अगर मैं बात करूंगा तो सर यहां पे ज्यादा होगी, यहां पे कम होगी। दो केसेस हुए, अगर काइनेटिक एनर्जी की मैं बात करता हूं तो वो हमारी क्या होगी, इंक्रीज होगी, और पोटेंशियल एनर्जी की बात करूंगा ऊपर से नीचे आने पे वो डिक्रीज होगी। क्लियर बात है, क्लियर बात है या नहीं है? और उसके अलावा अगर हम लोग बात करें बेटा, उसके अलावा हम लोग बात करें वर्क की, तो वर्क डन कितना होगा सर, ऊपर अगर मैं नेट वर्क की बात करूंगा तो वर्क डन कितना होगा वो हमें यहाँ पे देखना है। तो सबसे पहले देखिए अगर मैं इसके अंदर देखूं तो क्या-क्या चीजें हमें दे रखी है, मैं बोल देता हूं कि इस टाइम अगर ये देखिए यहाँ पे वन वन है, ये पोजीशन वन है, ये पोजीशन टू है, अगर ये वन है तो ये हमारी क्या है, टू है। सी मैं पॉइंट पे बात करूं तो सी पे हमारा जो एरिया है, सी पे अगर मैं बात करूं at point C, at point C, एरिया कितना है बेटा, पॉइंट सी की मैं बात करूं तो एरिया कितना है, ए वन है। वेलोसिटी क्या होगी सर, we one होगी। उसके अलावा प्रेशर कितना है, पी वन होगा। और उसके अलावा हम लोग जब डी यहाँ पे बात करेंगे तो पॉइंट सी है, सी मान लीजिए इसको पूरा, मतलब मैंने सी मान लिया है। अगर आगे देखोगे तो पॉइंट ई है, ये हमारा यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो बेटा यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो इस, इस पॉइंट पे क्या हो जाएगा, अगर मैं बोल देता हूँ ये अगर मान लीजिए सी मैंने पॉइंट माना है तो यहाँ पे मैं मान लेता हूँ ये जो डी पॉइंट है, डी पॉइंट की अगर बात करोगे एट पॉइंट डी की अगर मैं बात करता हूं तो इस जगह हमारा जो होगा वो क्या क्या होगा, देखिए डी पे अगर मैं बात करूंगा तो वेलोसिटी कितनी होगी, we to होगी, एरिया की बात करूंगा तो ए टू होगा, और उसके अलावा जो हमारा प्रेशर होगा वो कितना हो जाएगा, पी टू होगा। कितना हो जाएगा बेटा, पी टू हमारा हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पी टू हमारा हो जाएगा। अगर ये पी टू हो जाता है तो अब यहां से चीजों को समझिए और चीजों को कनेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा। अब हम लोग देखते हैं सर वर्क डन कि सर अगर यहां से हम लोग इसको फ्लो कराएंगे तो उसके लिए मुझे थोड़ा काम करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाना पड़ेगा, और लगाना पड़ेगा तो मैं सबसे पहले देखता हूं कि इस पोजीशन पे कितना वर्क डन होगा और इस पोजीशन पे वर्क डन कितना होगा। फिर हम लोग करेंगे नेट वर्क डन। क्या करेंगे बेटा, नेट वर्क डन हम लोग कर लेंगे। क्या करेंगे, नेट वर्क डन हम लोग कर लेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं इस पोजीशन पे बात करता हूं तो वर्क डन कितना होगा, देखिए आप लोगों को अगर याद हो तो वर्क क्या होता है, वर्क इज इक्वल टू होता है, अगर आप लोगों को याद है बेटा, अभी मैंने जब हम लोग फर्स्ट बुक पढ़ रहे थे तो उसके अंदर जाना था, वर्क इज इक्वल टू क्या होता है, force into, force into displacement. क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। ठीक है भाई, डिस्प्लेसमेंट, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। अगर ये फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट है, यानी कि सर वर्क को मैं डब्ल्यू वन बोल देता हूं क्योंकि मैं इस पोजीशन पे ले रहा हूं, यहां पे मैं वर्क में बात कर रहा हूं इस जगह, तो वर्क मैं यहां पे लिख लेता हूं वर्क एट सी। तो यहां पे क्या हो जाएगा, वर्क कितना हो जाएगा, W one is equal to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एफ वन इंटू में क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट। कितना है बेटा डिस्प्लेसमेंट, यानी कि सर डिस्प्लेसमेंट एक्चुअली में है क्या सर, जो वेलोसिटी है उसके बराबर, यानी कि वी वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वी वन हमारा हो जाएगा। अब बात आती है एफ की, सर ये एफ क्या होगा, एफ हमारा एक्चुअली में होगा क्या। तो अगर आप लोगों को याद है, मैं पिछली बार जब मैं प्रेशर का बता रहा था पिछले लेक्चर के अंदर, तो मैंने प्रेशर की आपको बात की थी। प्रेशर को मैंने क्या किया था, P, P is equal to क्या किया था बेटा, एफ अपॉन ए किया था। एफ अपॉन क्या किया था, ए मैंने किया था। अगर मैं प्रेशर की बात करूं यानी कि फोर्स अपॉन में एरिया, कौन सा एरिया, सरफेस एरिया की मैंने बात की थी। क्लियर है? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर मैं यहाँ पे फोर्स निकालना चाहूं तो क्या हो जाएगा बेटा, फोर्स अगर निकालना चाहूंगा तो फोर्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, पी इंटू ए। क्या हो जाएगा, पी इंटू ए हमारा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पी इंटू ए हमारा हो जाएगा। और वन के लिए ले रहा हूं तो ये हमारा क्या हो जाएगा बेटा, ये हमारा हो जाएगा पी वन ए वन और वी वन, ये हमारा हो जाएगा डब्ल्यू वन के लिए। ठीक है, अगर मैं सेम करता हूं डब्ल्यू टू के लिए, यानी कि work at, work at D, D पे क्या हो जाएगा, W two is equal to क्या हो जाएगा बेटा, W two is equal to क्या हो जाएगा sir, P to A to और वी टू। क्लियर, क्लियर है या नहीं है? ये हमारे हो जाएंगे दो। इसको मैं इक्वेशन वन दे देता हूं, इसको इक्वेशन नंबर टू में दे देता हूं, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दिया, इसको मैंने क्या दे दिया, इक्वेशन नंबर टू मैंने दे दिया है। क्लियर बात है? ये हम लोगों ने दोनों के लिए लिखा लिया।
अब यहाँ पर नेटवर्क क्या हो जाएगा भाई, नेटवर्क की अगर मैं बात करूंगा तो कितना हो जाएगा, अगर नेटवर्क की आप लोग बात करते हो तो कितना हो जाएगा, नेटवर्क कितना हो जाएगा, जल्दी सोचिए, नेटवर्क कितना हो जाएगा। अगर इसके अंदर देखते हो तो नेटवर्क हमारा कितना हो जाएगा, नेटवर्क की अगर बात करते हैं तो कितना हो जाएगा नेटवर्क, तो नेटवर्क जो हमारा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, सोचिए कि सर इस, इस जहां यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा कितना है डब्ल्यू टू है, यहाँ पे कितना है डब्ल्यू वन है, यहाँ पे डब्ल्यू वन है, यहाँ काइनेटिक एनर्जी ज्यादा, यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी कम, यहाँ पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा, यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी कम। वर्क डन की बात आ गई है तो वर्क डन मैंने ये बोल दिया। अब नेटवर्क मैं निकाल लेता हूँ, क्या निकालता हूँ बेटा, नेटवर्क मैं निकाल लेता हूँ, क्या करता हूँ, नेटवर्क मैं निकाल लेता हूँ, क्या निकाल लेता हूँ, नेटवर्क। अगर नेटवर्क की आप लोग बात करते हो तो नेटवर्क कितना हो जाएगा, क्या हो जाएगा बेटा, नेटवर्क की आप बात करते हो तो नेटवर्क कितना हो जाएगा सर, नेटवर्क हमारा हो जाएगा, अगर यहां से देखता हो तो अगर आपने ये डब्ल्यू वन लिया तो वो डब्ल्यू टू है, ठीक है, यहाँ डब्ल्यू वन है वहां डब्ल्यू टू है, यानी कि सीधा सीधा मैं कर देता हूं सर। अगर इसमें वर्क डन की बात करूंगा तो यहां से देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा W one minus W two is equal to क्या हो जाएगा बेटा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा यहां से P one A one V one minus हो जाएगा P two A two V two, clear है। ये हमारा क्या हो जाएगा डब्ल्यू, ये हो जाएगा नेटवर्क, क्या हो जाएगा बेटा, नेटवर्क हमारा हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा नेटवर्क, ठीक है, ये नेटवर्क हो गया है। अब बात आती है, देखिए अब बात आती है थोड़ी सी दिमाग में लेके आइए, चीजें क्लियर हो जाएंगी, चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो इसको थोड़ा सा मैं इसको मॉडिफाई कर देता हूं, क्योंकि देखिए यहाँ पे डब्ल्यू वन ले रहे हैं, वहां डब्ल्यू टू है, तो W two minus W one कर दीजिए, जिससे क्या है आप लोगों को दिक्कत ना हो, ठीक है, क्योंकि इक्वेशंस में उसी तरीके का अपनी चेंजेस आएंगे। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, देखिए यहां पे क्या हो जाएगा, W two minus W one, okay, ये कितना हो जाएगा बेटा, यहां से देखिए sir P two minus P one, P two, देखिए ये कितना हो जाएगा, देखिए यहां से ये हो जाएगा P two A two V two minus P one A one V one, ये हमारा क्या हो जाएगा डब्लू, ये हमारा क्या हो जाएगा बेटा डब्लू हमारा हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा डब्लू, ये हमारा क्या हो जाएगा डब्लू हमारा हो जाएगा। अगर ये डब्लू हो रहा है भाई, अगर ये डब्लू हो रहा है तो यहां से हम लोगों ने ये डब्लू निकाल लिया। अब आप लोगों ने एक चीज और देखी होगी, आपने देखा होगा अगर मैं कंटिन्यूटी की इक्वेशन की बात करता हूं तो कंटिन्यूटी इक्वेशन में क्या होता है, कंटिन्यूटी अगर इक्वेशन आप लोगों ने देखी है तो from the equation of continuity, continuity equation की मैं बात करता हूं तो कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या कहती है, देखिए यहां पे तो मैंने ये वर्क निकाल लिया, वर्क क्या निकला है देखो, वर्क की अगर मैं बात करता हूं तो वर्क मैंने निकाल लिया W is equal to W two minus W one is equal to हो गया बेटा P two minus P one, sorry P one, P one P two A two V two minus हो गया P one A one V one, ठीक है। अब यहां से देखिए, अब हम लोग लिखते हैं from the equation of, from the equation of continuity, ठीक है। कंटिन्यूटी क्या कहती है, ए और वी जो होता है ना बेटा, ये होता है कांस्टेंट के इक्वल। क्या होता है, ए और वी जो होता है ना, ये होता है कांस्टेंट के इक्वल। किसके इक्वल होता है, कांस्टेंट के इक्वल होता है। यानी कि सर अगर ए और वी में हम लोग कैसे ही रख लीजिए, अगर चाहें आप लोग तो यहाँ पे चाहे ए वन we one लिख लीजिए और चाहे लिख लीजिए A two V two, A two V two, ये किसके इक्वल होंगे, कांस्टेंट के। ए टू we to ये होंगे कांस्टेंट के। क्या है, कांस्टेंट के इक्वल होंगे। क्या होंगे बेटा, कांस्टेंट के इक्वल होंगे, याद रखिएगा। और कांस्टेंट के लिए हम लोग यहाँ पे क्या ले लेते हैं, मैं बोल देता हूँ कि सर मैं वॉल्यूम के फॉर्म में इसको ले जाता हूँ। क्या करता हूँ, वॉल्यूम के फॉर्म में इसको लिख देता हूँ, क्योंकि दोनों इक्वल होंगे तो वॉल्यूम के फॉर्म में इसको ले लो। क्या ले लो बेटा, वॉल्यूम की फॉर्म में मैं इसको ले जाता हूँ। अगर ये वॉल्यूम की फॉर्म है तो आप लोगों को याद है, अगर वॉल्यूम का फॉर्मूला आप लोगों को याद हो जो मैंने बताया था, वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या होता है सर, मास अपॉन डेंसिटी। क्या होता है, वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या होता है, मास अपॉन डेंसिटी। क्या होता है बेटा, मास अपॉन डेंसिटी हमारा होता है। अब आप लोगों ने ये वर्क की इक्वेशन देख लिया, इक्वेशन कौन सी थी, इक्वेशन टू, ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर थ्री। अब अगर ये दोनों चीजें हैं तो मैं यहाँ पे कुछ भी लिख दूं, बात बराबर है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा sir, from the from equation number three. अगर इक्वेशन नंबर थ्री की मैं बात करता हूं तो बेटा इक्वेशन नंबर थ्री में क्या हो जाएगा sir, W is equal to हो जाएगा। अब हम लोग क्या करते हैं, चाहे इसको ये लिख दीजिए चाहे उसको वो लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यानी कि P two minus P one और बेटा क्या हो जाएगा ए वन we one. और जनरली इसको हम लोग लिखेंगे क्या, मैंने आपको कांस्टेंट के इक्वल बोला है, कांस्टेंट क्या है, कोई सा भी कांस्टेंट ले लीजिए, क्या हो जाएगा P two minus P one, P two minus P one और हो जाएगा ये एम और रो। ठीक है भाई, ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर फोर, ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर फोर, जिसको हम लोगों ने क्या बोल दिया है, नेट वर्क बोल दिया है, नेट वर्क। क्लियर है, इक्वेशन नंबर फोर। अब आते हैं दो चीजों पे और पे। एक चीज क्या है बेटा, देखिए अगर हम लोग काइनेटिक एनर्जी की बात करेंगे, लॉजिक लगाइएगा चीजें क्लियर। काइनेटिक एनर्जी की मैं बात करूंगा तो इस जगह काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी सर, काइनेटिक एनर्जी का मतलब क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी का मतलब है कितनी स्पीड से वो जा रहा है, एनर्जी जो उस मतलब वेलोसिटी की जिसकी वजह से मतलब उसमें वेलोसिटी है और वो फ्लो कर रहा है। यहां पे एनर्जी क्या होगी, मिनिमम होगी, कम होगी, और यहां पे एनर्जी क्या होगी, ज्यादा होगी। यानी कि अगर इंक्रीज मैं निकालना चाहूंगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा सर, इसमें से, और यहां पे देखिए अगर इंक्रीज निकालना चाहूंगा तो इसमें से इसको माइनस करना पड़ेगा, इसमें से क्या करना पड़ेगा, इसको माइनस करना पड़ेगा। अगर इंक्रीज मुझे निकालना है, क्या निकालना है बेटा, इंक्रीज अगर मुझे निकालना है तो काइनेटिक एनर्जी होती क्या है, अगर देखिए एनर्जी की हमें यहाँ पे क्या करना है, एनर्जी की फॉर्म में एनर्जी कंजर्वेशन, यानी कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की फॉर्म में हम लोगों को चीजें चलानी है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, देखिए यहाँ की अगर आप लोग बात करते हो तो देखिए क्या हो जाएगा, तो यहां पे मैं बात करता हूं इंक्रीज Increase in kinetic energy. और काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है भाई, यहाँ पे लिख लीजिए, लिख लीजिए काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है। काइनेटिक एनर्जी की बात करूं तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर। ठीक है भाई, मास क्या होगा, सेम होगा, मास क्या होगा, सेम होगा, और मास सेम है तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, अगर मैं बात करूं इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी तो कितना हो जाएगा, one upon two M V one का square minus one upon two M V two का स्क्वायर। यह हमारा क्या हो जाता है बेटा, increase in kinetic energy, increase in kinetic energy हमारा आ गया, इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी। और यानी कि हम लोग चाहें तो इसको लिख सकते हैं सर एक बटे दो एम यहां ले लिया वी वन का square minus V two square. Clear है, इसको हम लोग बोल देंगे इक्वेशन नंबर फाइव। क्या बोल देंगे, इक्वेशन नंबर फाइव। अब ये तो हो गई काइनेटिक एनर्जी की बात। अब बात आती है बेटा, अगर आप लोगों को याद हो तो मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था पोटेंशियल एनर्जी, और पोटेंशियल एनर्जी क्या कहती है कि सर अगर मैं पोटेंशियल एनर्जी की बात करूं तो जितनी ज्यादा हाइट उतनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी, जितनी ज्यादा हाइट उतनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी, जितनी हाइट कम उतनी कम पोटेंशियल एनर्जी, उतनी ही कम हो जाएगा बेटा पोटेंशियल एनर्जी, उतनी ही कम क्या हो जाएगा पोटेंशियल एनर्जी, क्या हो जाएगा, उतनी ही कम क्या हो जाएगा पोटेंशियल एनर्जी। और पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, देखिए यहाँ पे एनर्जी की मैं बात करूं तो ये हमारी कितनी हो जाएगी, अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे लिख लेता हूँ, क्या हो जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी की बात करूंगा तो कितनी होगी सर, वो हो जाती है एम जी एच। तो इसमें क्या हो जाएगा सर, डिक्रीमेंट आएगा, तो decrement, decrement in potential energy, energy कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा एक बटे दो एम, एक सेकंड, ये हमारा हो जाएगा M G H two minus M G, M G minus M G H one. Okay, यहां से हम लोग एम जी ले सकते हैं, तो M G is, M G is equal to क्या हो जाएगा, H two minus H one, H two minus H one. Okay, M G is equal M G bracket में क्या हो जाएगा, H two minus H one, ये हमारा हो गया H two minus H one. ठीक है, इंक्रीज इन एनर्जी की मैं बात करूं तो क्या हो जाएगा, इंक्रीज इन एनर्जी यानी कि सर टोटल एनर्जी की अगर हम लोग बात करते हैं तो टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी भाई, लिख लीजिए यहाँ पे इक्वेशन नाम दे दीजिए इसको, ये हो जाएगा सिक्स। अब हम लोग बात कर रहे हैं टोटल एनर्जी की, टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी क्या है कि सर हमारी जो काइनेटिक एनर्जी है उसमें पोटेंशियल एनर्जी ऐड कर दीजिए, काइनेटिक एनर्जी है उसमें पोटेंशियल एनर्जी ऐड कर दीजिए, काम हो जाएगा। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी है भाई, काइनेटिक एनर्जी कितनी है, इनको अलग अलग लिख लीजिए, एक बटे दो एम वी वन का स्क्वायर माइनस एक बटे दो एम वी टू का स्क्वायर, एम वी टू का स्क्वायर और प्लस टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी की मैं बात कर रहा हूं, तो ये हो गया एक बटे दो एम वी वन का स्क्वायर। टोटल एनर्जी या इंक्रीज इन एनर्जी मैं बोल सकता हूं, तो भाई इंक्रीज इन एनर्जी कितनी होगी उसको हम लोग लिख रहे हैं, तो इसको माइनस कर दीजिएगा यहीं पे, इसको क्या कर दीजिए माइनस, वो माइनस ही होगा, मैं प्लस उसको ले रहा था, अंदर वाला प्लस होगा, ठीक है। यहां से क्या हो जाएगा sir, minus M G H two plus M G H one, ठीक है भाई। या टोटल एनर्जी बोल सकते हो या इंक्रीज इन, इसको बोल सकते हो increase in energy, increase in energy, ठीक है भाई। क्या बोल सकते हो, इंक्रीज इन एनर्जी बोल सकते हो, ठीक है। क्या बोल सकते हो, इंक्रीज इन एनर्जी बोल सकते हो। तो यहां से देखिए सर, अगर मैं इसकी बात करता हूं तो ये इस प्रकार का बन गया, ठीक है भाई, ये बन गया। अब हमने देखा, अगर आप लोगों ने पहले देखा हो, अगर पहले देखा हो तो मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में एक मैंने बताया था वर्क, और वर्क जो होता है वही एनर्जी के इक्वल होता है, यानी कि वर्क कितना आया था, P two A two V two minus P one V A one V one, ये हमारा वर्क आया था। क्या आया था वर्क की अगर आप लोग बात करो, और उसके बाद में हम लोगों ने वर्क को थोड़ा और सिंप्लीफाई किया था, वर्क इज इक्वल टू ये हमारा आ गया था, वर्क इज इक्वल टू हमारा आ गया था W is equal to क्या हो जाएगा एनर्जी के, सीधा सीधा। तो इसका मतलब हम लोग क्या बोल देंगे, अगर W is equal to energy है, यानी कि सर जो W है वही हमारा क्या होगा, एनर्जी के इक्वल होगा। अगर एनर्जी के इक्वल है बेटा तो इसका मतलब क्या हो गया, देखिए इसको सेवन इक्वेशन डाल दीजिए, और यहां से क्या हो जाएगा इक्वेशन सेवन डाल दीजिए, और यहां से क्या हो जाएगा देखिए, ये हो जाएगा P two minus P one, P two minus P one M upon rho is equal to क्या हो जाएगा one upon two M one M one square M one M V one square minus one upon two M V two square minus M G H two plus में एम जी एच वन। अब हम लोग क्या करते हैं, वी वन को वी को एक तरफ ले लेते हैं और टू को दूसरी तरफ ले लेते हैं, वन वन को एक तरफ ले लेते हैं, टू को एक तरफ ले लेते हैं। तो क्या हो जाएगा देखिए, अगर ये वन है, अगर ये वन है, वन को एक तरफ ले लेते हैं, टू को हम लोग क्या करते हैं दूसरी तरफ ले लेते हैं, वन को एक तरफ ले लेते हैं, टू को एक दूसरी तरफ ले लेते हैं। या फिर ऐसा कर सकते हो, देखिए सब में एम आ रहा है, सब में एम आ ही रहा है, तो यहां से क्या करिए एम से एम, एम क्या करो, सब में से कॉमन ले लो एम, एक काम ये भी कर सकते हो, पी टू पी वन और एम है, ये क्या हो जाएगा rho is equal to M बाहर ले लीजिए, one upon two V one square minus one upon two V two square minus G H two plus G H one. Okay, यहां से एम से एम कैंसिल आउट और इस रो को उधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या हो जाएगा P two minus P one is equal to one upon two rho V one square minus one upon two rho V two square minus rho G H two plus rho G H one. Okay, अब हम लोग क्या करते हैं, वन वन को एक तरफ ले लीजिए, टू टू को एक तरफ ले लीजिए, वन वन को एक तरफ, टू टू को एक तरफ, वन वन को एक तरफ, टू टू को एक तरफ। क्या हो जाएगा देखिए, ये टू है तो टू वाले जितने हैं उनको यहां लिया, वन वाले को उधर ले जाओ, तो ये क्या बन जाएगा, पी टू प्लस एक बटे दो rho V two square plus rho G H two is equal to हो जाएगा P one plus one upon two rho V one square plus rho G H one. ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया। अगर इसको मैं कंपैरिजन करूं तो ये हमारा हो गया फाइनल। अगर ये कंपैरिजन हो गया है तो आप लोगों को याद हो Bernoulli's Principle की अगर मैं बात करता हूं तो Bernoulli's Principle में अगर मैं इसको बात करता हूं तो इसका हमारा क्या होता है, देखिए यहाँ पे अगर मैं इसको लिखना चाहूं तो एक बार यहाँ लिख देता हूं, क्या है बेटा, P two plus one upon two rho V two square plus क्या है, rho V two square plus rho G H two, rho G H two is equal to क्या है बेटा, P one plus one upon two rho V one square plus rho G H one. ये हमारे पास है, ये हमारी इक्वेशन है। अगर ये हमारी इक्वेशन है तो आप लोगों को दिख रहा होगा कि दोनों बराबर आ रही हैं, दोनों इक्वल आ रही हैं, और दोनों जब इक्वल आ रही है तो इसका मतलब सीधा सीधा हम लोग बोल सकते हैं कि sir P plus one upon two rho V square plus rho G H, ये हमारे किसके इक्वल होगा, कांस्टेंट के। किसके इक्वल होगा बेटा, कांस्टेंट के इक्वल होगा। किसके इक्वल हो जाएगा, कांस्टेंट के इक्वल हो जाएगा। ये हमारे किसके इक्वल हो जाएगा, ये हमारा इक्वल हो जाएगा कांस्टेंट के। किसके इक्वल हो जाएगा, कांस्टेंट के इक्वल हमारा हो जाएगा। किसके इक्वल हो जाएगा, कांस्टेंट के इक्वल हमारा हो जाएगा। किसके इक्वल हो जाएगा, कांस्टेंट के इक्वल हमारा हो जाएगा। तो एक चीज देखिए, अगर मैं इस डायग्राम को देखता हूं, डायग्राम देखो दो तरीके से ये डायग्राम आप लोगों के आ सकता है, दो तरीके से ये डायग्राम आप लोगों के आ सकता है। कैसे आ सकता है देखिए, अगर इस डायग्राम को आप लोग देखोगे, इस डायग्राम को आप लोग देखोगे तो बेटा आप लोगों को दो चीजें यहाँ पे देखनी पड़ेंगी। डायग्राम दो तरीके से आप लोगों के पूछा जा सकता है, कैसे पूछा जा सकता है उसको थोड़ा सा दिमाग में लाइए। दिमाग में यह है कि मान लीजिए आप लोगों को क्या करेगा बेटा, वो इस वाले को क्या करेगा, इस वाले को यहां पे उठा के ले आएगा और इस वाले को यहां पे उठा के ले आएगा। मतलब क्या हुआ कि सर ये जो वन वन की डायरेक्शन है ना बेटा, ये वन वन है, अगर ये इस तरफ है, अगर ये इस तरफ है, यानी कि सी पोजीशन पे हमारा वन वन हो जाए, सी पोजीशन पे वन हो जाए, यानी कि जो ये बड़ा वाला हिस्सा है वो इस तरफ आ जाए, छोटा वाला इस तरफ आ जाए। ये आप लोगों को याद रखना है। दो तरीके होते हैं इसके अंदर करने के। जैसे इसके अंदर क्या हुआ कि मैंने आप लोगों को यहाँ बड़ा यहाँ पे लिया, छोटा यहाँ लिया, लेकिन किसी किसी बुक में देखोगे या कहीं और देखोगे, किसी भी रेफरेंस बुक में देखोगे तो आप लोगों को ये जो बड़ा वाला है वो इधर नजर आएगा, बड़ा वाला इधर नजर आएगा और छोटा वाला इधर नजर आएगा, बड़ा वाला इधर नजर आएगा, छोटा वाला इधर नजर आएगा। तो इसकी डेरिवेशन में थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थोड़ा सा चेंज हो जाएगा डेरिवेशन की अगर मैं बात करूंगा। कैसे देखिए, अब देखिए कैसे कैसे आएगा। देखो अगर मैं बोल देता हूं कि सर ये इस तरीके का बना हुआ होता, अगर ये इस तरीके का बना हुआ होता बेटा, इस तरीके से बना हुआ होता तो आप लोग क्या करते? ये तो हो गया हमारा। अगर ये इस तरीके से बना हुआ होता, अगर इस तरीके से बना हुआ होता तो ये हमारी हाइट क्या हो जाती? एच वन हो जाती। ये हमारी हाइट क्या हो जाती? एच टू। ये क्या हो जाती बेटा? एच टू हमारी हाइट हो जाती। क्या हो जाती? एच टू हमारी हाइट हो जाती। अगर ये एच टू है तो इसका मैं बोल देता एरिया जो है वो है ए वन, यहाँ पे वेलोसिटी जो है we one है और यहाँ पे जो प्रेशर है वो पी वन है। ठीक है भाई, ये मैं बोल देता। ठीक है, अब यहाँ पे मैं बोलता कि सर मेरा एरिया है वो हो जाता ए टू, वेलोसिटी we to और ये हमारा हो जाता पी टू। अगर ये इस तरीके से दे दिया जाता, अगर बेटा ये इस तरीके से दे दिया जाता तो आप लोगों को क्या करना है वो देखिए। अगर ये इस तरीके से होता आप लोगों के, अगर ये इस तरीके से होता आप लोगों के, अगर ये इस तरीके से डायग्राम होता आप लोगों के, तो आप लोग कैसे करोगे देखिए। अगर ये इस तरीके से होता ना बेटा तो कुछ चेंज नहीं होता, सिर्फ थोड़ा सा चेंज हो जाता। जो वर्क डन है आपका वो कैसे हो जाता, वर्क डन को मैं क्या करता, जैसे अपन ने वर्क डन इसके अंदर निकाला है वो जस्ट अपोजिट हो जाता। यानी कि जहां जहां आप लोगों के वर्क डन में पहले जहां पी टू था, जहां पी टू था वहां पी वन आ जाएगा और पी वन की जगह पी टू आ जाएगा, बस इतना सा अंतर होगा। यानी कि इसके जो अगर फाइनल रिलेशन निकालोगे इस वाले डायग्राम के, for this diagram, this diagram, for this diagram, okay, तो इस डायग्राम की अगर मैं बात करता हूं तो इस डायग्राम के लिए हमारा क्या हो जाएगा, अगर मैं इसकी इक्वेशन की बात करूंगा तो ये हो जाएगा P one plus one upon two rho V one square plus rho G H one is equal to हो जाता P two plus one upon two rho V two square plus rho G H two. ये हमारा हो जाता, ये हमारा हो जाता, ये हमारा हो जाता। अगर आप लोगों के ये डायरेक्शन हो जाता, अगर ये ऐसे चेंज हो जाता तो आप लोगों की जो फाइनल इक्वेशन बनती वो इस तरीके से बनती, यानी कि जहां P2 है वहां P1 आ जाता और जहां पे V1 है, V2 है जहां पे V1 आ जाता, बाकी चीजें सेम रहती। बाकी चीजें क्या हो जाती है, सेम हमारी हो जाती है। क्या हो जाती है, बाकी चीजें सेम हो जाती। यानी कि सर फाइनली भी इसका अगर मैं बात करता तो इसमें भी यही आता कि सर P plus क्या हो जाता, one upon two रो वी वन वी का स्क्वायर प्लस रो जी और एच, ये इक्वल टू हो जाता कांस्टेंट के। किसके इक्वल हो जाता बेटा? कांस्टेंट के इक्वल हो जाता। क्या हो जाता? कांस्टेंट के इक्वल हमारा हो जाता। तो यही चीज आ रही, यही चीज आती। अगर ये आप लोगों क्या आ गया है, अगर ये आप लोगों क्या आ गया है तो आप लोग क्या करो, इसको रो जी का डिवाइड कर दो। क्या कर दो? रो जी का इसमें डिवाइड कर दो। इसको थोड़ा सा कभी कभी और न्यूमेरिकल्स में पूछ लिया जाता है, तो क्या करो, इस इक्वेशन को मान लीजिए मैं बोल देता हूँ इक्वेशन नंबर कौन सा, एक बार देख भी लेते हैं, पता लग जाए, आइडिया लग जाए। इक्वेशन कौन सी है, फाइव हो गया, आ, ये हमारी कितनी हो जाएगी, सिक्स सेवन हो गई, एट, ये हमारी हो जाएगी एट और ये हो जाएगा नाइन। तो equation nine divided by divided by rho g, तो रो जी से अगर डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, अगर इसको रो जी से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, देखो अगर इसको रो जी से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा P upon rho g, P upon rho g plus में क्या आ जाता है, देखिए रो जी है तो रो से रो कैंसिल आउट हो गया, रो से रो कैंसिल आउट हो गया, यानी कि सर वी स्क्वायर रह गया, तो ये क्या हो जाएगा वी स्क्वायर अपॉन जी, क्या हो जाएगा one upon two V square upon g, clear है, वी स्क्वायर अपॉन जी। अब यहां देखिए प्लस में क्या आ जाएगा rho g h, rho g h से रो जी एच कैंसिल, यानी कि एच इज इक्वल टू क्या हो जाता बेटा, ये हमारा होता कांस्टेंट के इक्वल, क्या हो जाता कांस्टेंट के इक्वल होता, क्या होता है बेटा कांस्टेंट के इक्वल हमारा हो जाता है। ये हमारा किसके हो जाता है कांस्टेंट के इक्वल हो जाता है। अगर ये कांस्टेंट के इक्वल हो जाता है ना भाई, तो अब यहाँ पे देखिए एक चीज को, यहाँ पे चीज को देखिए समझ में आ जाएगा, ये कांस्टेंट के इक्वल हो गया, तो ये हमारे क्या होते हैं कुछ पॉइंट बन जाएंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा एक अच्छा सा इक्वेशन बन जाएगा। तो आपको ये इक्वेशंस याद रखनी है, यही हमारी क्या है बर्नौलीज इक्वेशन है। क्या है बेटा, ये है बर्नौलीज इक्वेशन। क्या है ये हमारी है बर्नौलीज इक्वेशन, जो आप लोगों को याद रखनी है, अच्छे से समझ के रखनी है। तो एक बार मैं इसको रिवाइज करा देता हूँ कैसे करना है। सबसे पहले मैंने स्ट्रीम लाइन पढ़ा है। streamline flow का मतलब क्या हुआ कि सर इसकी सेम वेलोसिटी हो, एक के पीछे एक चलते रहें, एक लाइन के अंदर चले, यानी कि एक स्ट्रेट लाइन के अंदर फॉलो करते रहें, एक सीधा फ्लो उसके अंदर होना चाहिए, उसको हम लोग क्या बोल देते हैं स्ट्रेट लाइन फ्लो कह देते हैं, या streamline flow हम लोग उसको बोल देते हैं। क्या बोलते हैं स्ट्रेट लाइन बोलते हैं, streamline flow कह दो, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट हम लोगों ने देखा Bernoulli's Principle. तो सर हम लोग जब फ्लो के थ्रू चीजों को देखते हैं तो उससे निकालना हमारा कॉम्प्लेक्स फिनोमेना बन जाता है, उससे हमारी चीजें नहीं निकल पाती हैं। तो हम लोगों ने क्या किया, एक बिल्कुल एनर्जी कंजर्वेशन और जो हमारा था उस पर हमने चीजों को देखा, एनर्जी कंजर्वेशन पे हमने देखा, तो हम लोगों ने क्या किया, इस प्रिंसिपल को देखा जो हमारा Bernoulli's Principle है, क्योंकि ये बर्नौलीज ने दिया था, क्या दिया था, बर्नौली ने दिया था, इसलिए हमारा ये आया। इसके अंदर क्या हुआ कि हम लोगों ने एक तरफ का हिस्से को बड़ा कर दिया, एक छोटा कर दिया, लेकिन इसके लिए जो मस्ट रिक्वायर्ड कंडीशन थी वो थी कि इसके अंदर फ्लो जो होना चाहिए वो होना चाहिए streamline flow. क्या होना चाहिए, स्ट्रीम लाइन फ्लो होना चाहिए, ठीक है, streamline flow होना चाहिए। क्या होना चाहिए? streamline flow होना चाहिए, ठीक है, streamline flow होना चाहिए। अगर streamline flow है तो ये चीजें लगेंगी, नहीं तो नहीं लगेंगी, ठीक है। अब streamline flow हो गया तो हमने इसके लिए चीजों को देखा, हमने सबसे पहले वर्क डन निकाला, work is equal to, work is equal to क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। हमने चीजों को रखा और हमने ये चीजें सॉल्व कर ली। अब बात आई आगे कि सर अब हमने देखा कि जब इसने मूव करना स्टार्ट कर दिया तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी भी आएगी। अगर काइनेटिक एनर्जी आएगी बेटा तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर. क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर. अगर kinetic energy half M V square है बेटा तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर हम लोग इसके लिए चीजें कैसे निकालेंगे कि अगर v1 मेरा पहले के लिए है तो v2 हमारा दूसरे के लिए होगा। हमने उसको सॉल्व किया और हमने यहाँ से इसको देख लिया। यहाँ पे देखने के बाद में ये हमारी मिल गई काइनेटिक एनर्जी। अब हमने क्या देखा सर, वहां से हम लोगों ने निकालने के बाद में हमने देखा कि हमारी पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, तो पोटेंशियल एनर्जी निकाला। फिर हमने देखा कि टोटल इंक्रीज कितना हुआ। इंक्रीज कैसे कि सर अगर हमारी ये जो एनर्जी है टोटल काइनेटिक एनर्जी, उसमें से अगर मैं पोटेंशियल एनर्जी को माइनस कर देता हूं तो मेरी टोटल एनर्जी मिल जाएगी। और टोटल एनर्जी को जब मैंने देखा तो उसको मैंने क्या किया, थोड़ा सा बेटा इसको मैंने क्या किया है, शफल, शफल किया। शफल करने के बाद में हमने देखा कि हमारा ये जो, जो निकालने गए थे यही हमारा क्या होता है इसके अंदर इंपॉर्टेंट होता है। यही क्या होता है बेटा, इंपॉर्टेंट होता है, जिसको हम लोगों ने निकाला और कांस्टेंट को दिया। अब इसके बाद में हम लोगों ने देखा कि मान लीजिए इस टाइप का डायग्राम आपका आ जाए तो आपको ये डेरिवेशन फॉलो करना है, यही डेरिवेशन फॉलो करना है, यानी कि जहां जहां हमारा P1 था और जहां जहां हमारा 1 था ना बेटा, वहां तो 2 का रखना है और जहां 2 है वहां पे 1 को हमें रखना है, बस और कुछ नहीं करना। बाकी सारी चीजें ओके हैं, सारी चीजें परफेक्टली हैं, कोई समस्या की बात नहीं है, ठीक है बेटा। तो ये सारी की सारी चीजें इसके अंदर थी जो Bernoulli's Principle है, ठीक है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद Adda247 School Channel से जुड़ने के लिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, और इसके अलावा आप लोगों को क्या करना है बेटा, इसको अपने दोस्तों तक, फ्रेंड्स तक सबको शेयर करना है, कमेंट करना है, लाइक करना है, और उसके अलावा जो प्लेलिस्ट है उसको अच्छे से देखना है, जिससे क्या है आप लोगों की तैयारी एकदम परफेक्टली हो पाए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।